Hey guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो भाई मैं आज वीडियो लेकर आई हूँ रक्षाबंधन से कुछ रिलेटेड, क्योंकि रक्षाबंधन ले, को लेकर बहुत लोगों में बहुत कंफ्यूजन है कि रक्षाबंधन 11 को मनाएं या 12 को मनाएं, क्योंकि इस साल भद्रकाल लग रहा है तो रक्षाबंधन को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है लोगों में, बहुत ज़्यादा। तो बस उसी कंफ्यूजन को दूर करने की मैंने कोशिश की है कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं कि आखिर रक्षाबंधन मनाया कब जाएगा। तो बस वही कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तो आपको काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिले, मिलेगी, आपकी हेल्प होगी। और वीडियो हेल्पफुल रहे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
इस साल रक्षाबंधन के त्यौहार पर भद्रा का साया रहेगा, तो 11 अगस्त यानी कि रक्षाबंधन पर शाम पाँच बजकर सत्रह मिनट से भद्रा पूछ शुरू हो जाएगा और भद्रा पूछ पाँच बजकर सत्रह मिनट से लेकर छः बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा। इसके बाद छः बज के अट्ठारह मिनट से रात आठ बजे तक मुख भद्रा रहेगी। भद्रा काल में वैसे तो राखी नहीं बांधनी चाहिए, लेकिन बहुत मजबूरी हो तो इस दिन प्रदोष काल में शुभ लाभ अमृत में से कोई एक चौघड़िया देखकर राखी बांध सकते हैं। रक्षाबंधन पर कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। आ, सबसे पहली बात कि रक्षाबंधन वाले दिन जब आप सुबह तैयार होती हैं तो उस दिन काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए, ना ही भाई को ना ही बहन को। तो काले कपड़ों से निगेटिव ऊर्जा मिलती है, इसलिए हमें काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। जब आप भाई का टीका करती हैं तो ये ध्यान रखिए कि भाई के सिर पर रुमाल रखा हो। और एक बात का ख्याल और रखना है कि भाई का चेहरा दक्षिण दिशा की तरफ ना हो। माथे के ऊपर जब आप चावल लगाएं तो ध्यान रहे कि चावल टूटे हुए ना हों, क्योंकि टूटे हुए चावल शुभ नहीं माने जाते। जब आप अपने भाई की कलाई पर राखी या धागा बांधती हैं तो ध्यान रखना है कि राखी या धागे की गांठ तीन होनी चाहिए। तीन गांठों की बहुत अहमियत होती है। पहली गांठ भाई की लंबी उम्र और सेहत के लिए बांधी जाती है। दूसरी गांठ भाई की सुख समृद्धि के लिए बांधी जाती है। तीसरी गांठ रिश्ते को मजबूत करने के लिए बांधी जाती है। तो ये तीन गांठें ब्रह्मा, विष्णु और महेश को संबोधित करती हैं। तो आप इन बातों का खास ख्याल रखिएगा। चलिए अब जान लेते हैं कि रक्षाबंधन का शुभ मुहूर्त क्या है। तो शुभ मुहूर्त की बात करें तो सावन माह, सावन महीने की जो शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा की तिथि है वो 11 अगस्त को है और गुरुवार के दिन सुबह दस बजकर अड़तीस मिनट से शुरू होकर अगले दिन बारह अगस्त शुक्रवार को सुबह सात बजकर पाँच मिनट पे समाप्त होगी। लेकिन कोई भी त्यौहार उदय तिथि के हिसाब से मनाया जाता है, इसलिए इस बार रक्षाबंधन का जो त्यौहार है वो 11 अगस्त को ही मनाया जाएगा। I hope कि आपका सारा कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा और रक्षाबंधन से लेकर आपके मन में अब कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks.